सो हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी को Gyapan Academy के इस नए लेटेस्ट वीडियो में। और जैसे कि वादे के हिसाब से ये आपका class 12 इंग्लिश का सेकंड चैप्टर, जो कि चैप्टर का नाम है Bharat is my Home, बहुत ही अच्छे अंदाज में मैं भी इस चैप्टर को समझाने वाला हूं। जैसे कि फर्स्ट चैप्टर मैंने आपको समझाने की कोशिश किया और आई होप कि वो फर्स्ट चैप्टर आपको बहुत ही अच्छे ढंग से समझ में आ गया होगा। और जैसे कि मैंने आपसे वादा किया है कि 11 दिन में पूरी 11 चैप्टर की समाप्ति करने वाला हूँ, बस मात्र 11 दिन आप हमको दीजिए। फिर देखिए समरी से एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा, बहुत ही अच्छे ढंग से मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा। और जो 5 नंबर का समरी का पूछता है ना, देखिए मैं एक बात बता रहा हूँ, एक्चुअली होता क्या है ना कि आपके class 12 बुक इंग्लिश में प्रत्येक लेसन का जितना भी लंबा चौड़ा जो लिखा रहता है ना, बस उसी का एक छोटा सा संक्षेपण लिखना होता है, जिसे हम लोग समरी के नाम से जानते हैं। और ये पूरे 5 नंबर के लिए क्वेश्चन पूछता है। और आपको बता दें कि ये पूरे 100 से 120 वर्ड में ही लिखना होता है, बहुत आसान है जी। और आप यूँ समझ लीजिए तो हमारी और आपकी जो बोलचाल, जो इंग्लिश, जो ये टूटा फूटा जो लैंग्वेज चलता है ना, जो किसी को भी समझ में आ जाए, बस उसी लैंग्वेज में मैं आपको पूरे के पूरे समरी को समझाने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पर देखते हैं, हमारा जो चैप्टर का नाम है Bharat is my Home, यानी भारत हमारा घर है। अगर ये पूछ दे कि ये चैप्टर क्या है, स्पीच है कि ऐसे है, तो आप बताएंगे कि यह एक स्पीच है, यानी यह एक भाषण है, ठीक है ना। अब पूछेगा कि ठीक है, यहाँ से मतलब देखिए मोटा मोटी मैं इसका मेन फेस आपको समझा रहा हूँ, फिर उसके बाद से मैं समरी समझाऊंगा। यहाँ पर देखिए Bharat is my Home से ऑब्जेक्टिव और क्या बन सकता है कि ठीक है, तो Bharat is my Home के राइटर कौन है, तो बोलिएगा Dr Zakir Husain इसके राइटर है, ठीक है ना। उसके बाद से पूछ सकता है कि ठीक है, तो इनकी जन्म कब हुई, यानी Dr Zakir Husain के जन्म कब हुआ था, तो आप बताएंगे कि इनका 8 फरवरी अठारह सौ संतानवे में हैदराबाद में, ठीक है ना, पठान परिवार के अंतर्गत इनके जन्म हुई थी, जो कि तेलंगाना की राजधानी है, ठीक है ना। अब यहाँ पर देखिए, अगर इनकी मृत्यु की बात पूछ दे कि मृत्यु कब हुई थी, तो बताएंगे कि 3 मई उन्नीस सौ उनहत्तर को इनकी मृत्यु हुई थी। बिना देर के हम लोग आगे बढ़ते हैं, इनके बारे में कुछ और समझ लेते हैं। यह एक फ्रीडम फाइटर थी, यानी स्वतंत्रता सेनानी थे, और साथ ही साथ ये भारत के तीसरे और मुस्लिम प्रथम राष्ट्रपति बन गए। सुनिएगा ध्यान से, ये क्या थे, स्वतंत्रता सेनानी थे और भारत के तीसरे राष्ट्रपति, साथ ही साथ प्रथम मुस्लिम राष्ट्रपति बने। कब से कब तक रहे, तो इनका ड्यूरेशन था तेरह मई से तेरह मई उन्नीस सौ सड़सठ से तीन मई उन्नीस सौ उनहत्तर तक, जब तक कि इनका माने देखा जाए तो मतलब मृत्यु की डेट तीन मई उन्नीस सौ उनहत्तर, यानी कि जब ये भारत के राष्ट्रपति बने, प्रथम मुस्लिम और तीसरा राष्ट्रपति जैसे ही बने तेरह मई उन्नीस सौ सड़सठ, इनका जो ड्यूरेशन था वो तीन मई उन्नीस सौ उनहत्तर तक ही रहा। क्यों? क्योंकि इनकी जीवन काल इतना ही तक सीमित थी और ये डेट कर गए, जिसके कारण इनकी जो है ना राष्ट्रपति पद खत्म हो गई, ठीक है ना। अब बात करते हैं आगे कि अच्छा ठीक है, तो उन्नीस सौ सड़सठ के पहले कौन था, ठीक है ना। तो सुनिएगा, उन्नीस सौ सड़सठ के पहले वाइस प्रेसिडेंट के रूप में, ठीक है ना, और ये अच्छा सुनिएगा, एक और बात मैं बता रहा हूँ, उन्नीस, थोड़ा सा गौर कीजिएगा, मैं ये एक्सटर्नल नॉलेज दे रहा हूँ। उन्नीस सौ सड़सठ से लेकर के उन्नीस सौ उनहत्तर तक भारत के तीसरे राष्ट्रपति के रूप में, ठीक है ना, Dr Zakir Husain और प्रथम मुस्लिम राष्ट्रपति के रूप में इन्होंने सेवा दिया। लेकिन सड़सठ के पहले उन्नीस सौ बासठ से उन्नीस सौ बासठ से उन्नीस सौ सड़सठ तक वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया भी, ठीक है ना, ये रहे हैं। कौन? ये Dr Zakir Husain. यानी कि उन्नीस सौ सड़सठ के पहले भी ये कुछ थे, तो क्या थे? तो ये वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया थे। यानी कि भारत के राष्ट्रपति कब बने? तीन मई उन्नीस सौ सड़सठ को, और जब तक कि इनका जीवन रहा तब तक ये भारत के सेवा में राष्ट्रपति पद के रूप में ये हाजिर रहे। लेकिन उसके पहले उन्नीस सौ सड़सठ के पहले ये वाइस प्रेसिडेंट के रूप में भी सेवारत रहे हैं, यानी उन्नीस सौ बासठ से उन्नीस सौ सड़सठ तक, उन्नीस सौ बासठ से उन्नीस सौ सड़सठ तक क्या रहे, ठीक है ना, भारत के उपराष्ट्रपति। और उसके बाद से उन्नीस सौ सड़सठ यानी तेरह मई उन्नीस सौ सड़सठ को ये भारत के प्रथम मुस्लिम राष्ट्रपति बन गए, ठीक है ना, डायरेक्ट राष्ट्रपति, पहले तो उपराष्ट्रपति थे। अच्छा, उन्नीस सौ सड़सठ, अब यहाँ से सुनिएगा, सॉरी उन्नीस सौ बासठ से उन्नीस सौ सड़सठ के बीच में इन्होंने जो उपराष्ट्रपति पद की शपथ ली थी उस समय, उसके पहले, ठीक है ना, यानी उन्नीस सौ बावन से उन्नीस सौ बासठ के बीच में डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन एक वाइस प्रेसिडेंट के रूप में भी सेवा कर चुके हैं, ठीक है ना। मतलब मैं ये चीज़ क्यों डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन को ही मैं क्यों लिखा हूँ, क्योंकि देखिए इसी के इर्द गिर्द में, चूँकि क्या है ना, उन्नीस सौ बासठ से इन्होंने उन्नीस सौ सड़सठ तक इन्होंने वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के रूप में, यानी कि भारत के उपराष्ट्रपति पद के रूप में इन्होंने सेवा दिया। लेकिन उन्नीस सौ बासठ के जस्ट पहले वाइस प्रेसिडेंट कौन था ये भी आपसे पूछ सकता है, तो डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन उन्नीस सौ बावन से उन्नीस सौ बासठ। लेकिन आपको मैं बता दूं कि ये भारत के प्रथम वाइस प्रेसिडेंट बने थे, भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति कौन बने, तो डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन। अब आइए थोड़ा सा फिर Dr Zakir Husain के बारे में ही यहाँ पर मैं देखिए लिखा हूँ। Vice chancellor of Jamia Millia Islamia university और अलीगढ़ यूनिवर्सिटी के भी रह चुके हैं, यानी वाइस चांसलर के भी रूप में ये सेवा किए हैं। कब? जब तेईस साल की उम्र में थे। तो उसके आगे बढ़िए और समझिए, Dr Zakir Husain जो थे ना, ये इनको रिवार्डेड किया गया था, यानी उनको पुरस्कृत किया गया था through Bharat Ratna award in 1963, यानी उन्नीस सौ तिरसठ में इनको भारत रत्न पुरस्कार के द्वारा भी इनको पुरस्कृत किया गया था। तो I hope कि जो इस चैप्टर का मैनिफेस्ट आपको समझाने की कोशिश किया, मुझे लगता है कि आपको बहुत ही अच्छे ढंग से समझ में आ गया होगा। फिर से एक बार रिपीटिंग कर लीजिएगा, क्योंकि मैं अगर बोलूँगा तो वीडियो लंबी हो जाएगी। आप वीडियो को थोड़ा सा प्रीवियस करके, ठीक है ना, बैक टू बैक करके आप उसको फिर से सुन लीजिएगा और समझ लीजिएगा। ये मैनिफेस्ट याद करने से आपका दो चार ऑब्जेक्टिव जो अगर जहाँ तक पूछ लिए जाए तो आपको बताने में कोई हेजिटेशन नहीं होगी, आपको ऑब्जेक्टिव बनाने में कोई दिक्कत नहीं होगी। तो चलिए बिना देर किए हम लोग इस चैप्टर का अब हम लोग समरी भी लाइन बाय लाइन से समझ लेते हैं।
तो चलिए हम लोग इस समरी को बहुत ही आसानी से प्रत्येक लाइन के हिंदी को हम लोग समझते हैं। देखिएगा बहुत आसान है। Bharat is my Home जो चैप्टर का नाम है, Bharat is my Home is a speech, यह एक भाषण है, given by doctor Zakir Husain, जो Dr Zakir Husain के द्वारा दिया गया था। After taking the oath of third, जब उन्होंने तीसरे, ठीक है ना, क्या चीज तो सुनिएगा, after taking the oath of third and first Muslim president of India, यानी कि जब उन्होंने भारत के तीसरे और प्रथम मुस्लिम राष्ट्रपति का पद जब ग्रहण किया था, तब इन्होंने Bharat is my Home नामक एक स्पीच दिए थे। कब? तो 1967 में, जैसे कि मैं इस चैप्टर का मैनिफेस्ट पहले ही बार समझाने की कोशिश कर रहा था। इन्होंने 1967 में क्या किया बताइए? तो 1967 में जब इन्होंने राष्ट्रपति पद का शपथ ग्रहण किया, ठीक है ना, तो राष्ट्रपति पद का शपथ ग्रहण करने के क्रम में इन्होंने Bharat is my Home नामक स्पीच जो है ना दिया था लोगों के बीच। इन दिस स्पीच, इस स्पीच में यानी इस भाषण में doctor Zakir Husain, doctor Zakir Husain took inspiration and said that, देखिए उन्होंने प्रण लिया, ठीक है ना, टुक इंस्पायरेशन, टेक का वर्ब टू होता है टुक, तो टुक इंस्पायरेशन उन्होंने प्रण लिया, ठीक है ना, एंड सेड that और कहा, I will be dedicated towards the country, मैं जो है ना अपने देश के प्रति, ठीक है ना, मैंने देश के प्रति मैं पूरी तरीके से डेडिकेट हूँ, यानी पूरी तरीके से अपने आप को निछावर करता हूँ, पूरी तरीके से समर्पित हूँ, ठीक है ना। एंड और will make every possible effort, और मैं हर संभव प्रयास करूँगा for its all around development, इसके पूरे विकास का, यानी कि हमारे भारत के हर एक कोने में जहाँ जहाँ विकास की ज़रूरत है, जहाँ जहाँ गरीबों की सहायता की ज़रूरत है, जिस देश, सॉरी देश है अपना, जिस माने अपना ही देश में जिस राज्य के अंदर कहीं गरीबी है तो कहीं मतलब बहुत ज़्यादा भ्रष्टाचारी है, तो कहीं पर मतलब समझिए तो बहुत ज़्यादा महामारी है, तो कहीं लोग भूखे मर रहे हैं, तो कहीं सुखाड़ के वजह से लोगों को पानी नहीं मिल रहा है, तो मैं हर संभव मैं अपने देश के विकास के लिए और प्रत्येक राज्य की, ठीक है ना, अच्छा मतलब सोच रखूँगा, अच्छा विकास के लिए मैं पूरी तरीके से अपने आप को समर्पित करता हूँ। माने इन्होंने ये आश्वासन दिया, ठीक है ना। फर्स्ट ऑफ ऑल, सबसे पहले while addressing all the citizen of the country, सबसे पहले देश के प्रत्येक नागरिकों को अपना यह बात बताते हुए, यानी वाइल एड्रेसिंग का मतलब होता है अपने आप को एड्रेस देते हुए, अपने आप के बारे में बताते हुए, अस्यूर्ड आश्वासन दिया यानी कहा, ठीक है ना, देम उन लोगों से, किससे, जो लोग थे, एक सभा था जहाँ पर, जिस सभा में स्टेज पर चढ़ करके उन्नीस सौ सड़सठ में Dr Zakir Husain लोगों के बीच ये बात कह रहे थे। और ये कहने के बाद मान के चलिए कि एक फिल्म साढ़े तीन घंटा का बनता है, तो साढ़े तीन घंटे के फिल्म का नाम कुछ एक नाम होता है। जैसे मान के चलिए कि कोई फिल्म रब ने बना दी जोड़ी, है ना, थ्री इडियट, तो उस फिल्म का भले ही नाम होता है लेकिन उस फिल्म के अंदर कहानी कुछ अजीब तरीके से होती है, ठीक है ना। जैसे रब ने बना दी जोड़ी, तो उसमें कुछ जोड़ी से रिलेटेड कुछ स्टोरी होगा और बहुत बड़ी कहानी हो जाती है। तो उसी तरीके से जब इन्होंने भाषण दिया था ना अपने देश के, जब ये भारत के तीसरे राष्ट्रपति पद की ग्रहण किया था उन्नीस सौ सड़सठ में, तो इन्होंने सभा में जब शपथ ग्रहण कर रहे थे तो लोगों के बीच, पूरे माने देश के नागरिक के बीच इन्होंने जो बातें कही थी, उस बातें, उस भाषण का एक नाम रखा गया Bharat is my Home. तो वही तो बातें हैं। तो यहाँ पर देखिए, एश्योर्ड उन लोगों के बीच, या माने आश्वासन देते हुए, देम उन लोगों के बीच आश्वासन देते हुए, डैट की just as doctor Sarvepalli Radhakrishnan took the country forward, जिस तरीके से डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन देश को आगे बढ़ाया। अच्छा, ये डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन के बारे में अपने भाषण के अंतर्गत इनका नाम लेकर के क्यों जिक्र किया? क्योंकि इसके पहले राष्ट्रपति पद पर, ठीक है ना, कौन थे? डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन, ठीक है ना। बासठ से सड़सठ के बीच में इन्होंने डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन भारत के राष्ट्रपति पद के रूप में इन्होंने सेवा दिया, माने देश का लिए सेवा किए। तो इसलिए इन्होंने इनके राष्ट्रपति पद का इस्तीफा के बाद, ठीक है ना, जब Dr Zakir Husain इस्तीफा ले रहे थे तो उस समय ये बात बता रहे थे, और डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन की बातों को और उनके मतलब इनके माध्यम से जो कुछ भी देश का विकास हुआ था और जिस तरीके से लोगों के बीच ये भाग गए थे और जिस तरीके से लोगों के लिए ये काम किए थे, उस काम को और उस भावना को याद करते हुए, ठीक है, इनके किए गए विकास को याद करते हुए, ठीक है ना, Dr Zakir Husain अपने भाषण में डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन का नाम लेकर के कहते हैं कि जिस तरीके से डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन देश को आगे बढ़ाया, ठीक है ना, एंड और, और inspired people to live with humanity, और जिस तरीके से डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन देश को आगे बढ़ाया एंड और inspired people to live with humanity, और जिस तरीके से लोगों के बीच इन्होंने मतलब जो प्रेरणा दी, माने स्वतंत्र जिंदगी जीने के लिए, एंड सेल्फ कॉन्फिडेंस और आत्मनिर्भर रहने की जो प्रेरणा दी, इन द सेम वे, उसी तरीका से I am यानी मैं हूँ, क्या चीज़, doctor Zakir Husain will be humbly present to serve you all. मैं विनम्रतापूर्ण यानी पूरी तरीके से नम्रतापूर्ण मैं आप सभी के बीच मैं उपस्थित हूँ, मैं आपको भी उसी तरीके से सेवा करूँगा जिस तरीके से डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन भारत के राष्ट्रपति पद के रूप में यानी भारत के राष्ट्रपति के रूप में जिस तरीके से आप सभी को सेवा में हाजिर थे, सेम उसी तरीके से मैं Dr Zakir Husain आप सभी के सेवा में हाजिर हूँ और रहूँगा। ठीक है, अब आइए आगे क्या कहते हैं, while taking the oath of president, यानी जब इन्होंने राष्ट्रपति पद का शपथ ग्रहण किया, ठीक है ना, ही आल्सो सेड that, उन्होंने यह भी कहा, आई विल ऑलवेज फॉलो, मैं हमेशा फॉलो करूंगा the rule of constitution and will keep myself punctual for the service of independent tradition. देखिए इन्होंने क्या किया, I will always follow the rule of constitution, I will always follow the rule of constitution. मैं हर वक्त हमेशा, ऑलवेज मतलब हर वक्त हमेशा मैं फॉलो करूंगा यानी पालन करूंगा द रूल ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन संविधान का, एंड will keep my self और मैं अपने आप को रखूंगा पंक्चुअल यानी पंक्चुअल मतलब समय का पाबंद, for the service of independent tradition स्वतंत्र संस्कारों का, ठीक है ना, which are made from the combination of different culture, जो भारत के अंदर अलग अलग संस्कृतियों के मेल से बने हैं ना, मैं सभी का ध्यान रखते हुए, ठीक है ना, पूरी तरीका से, ठीक है ना, समय का पाबंद रहूंगा और स्वतंत्र हो करके मैं इस काम को और इस विकास को करूंगा। तो फाइनली यहाँ तक जो भी पैराग्राफ हमने समझाया यहाँ तक ले लीजिए स्क्रीनशॉट और फिर उसके बाद से देखते हैं नेक्स्ट पैराग्राफ। तो चलिए बिना देर किए हम लोग नेक्स्ट पैराग्राफ को भी बहुत ही अच्छे अंदाज में समझ लेते हैं। देखिएगा यहाँ पर नेक्स्ट पैराग्राफ कह रहा है कि ही Dr Zakir Husain, यानी कि उन्होंने जो Dr Zakir Husain थे, कहते हैं कि says that education is the weapon, यानी इन्होंने एजुकेशन की बात कहते हुए भी लोगों के बीच ये भाषण दिया कि education is the weapon through which our entire country can be develop. यानी इन्होंने एक पंक्ति बोला जिसमें कहा कि देखिए शिक्षा एक ऐसी हथियार है ना जिसके माध्यम से भी हम अपने देश को विकास कर सकते हैं। यानी इन्होंने शिक्षा के आगे बढ़ाने की भी बात कही। इन्होंने कहा कि अगर हम सभी शिक्षित हो जाए ना तो अच्छे नेता को चुनेंगे, ठीक है ना, अच्छा हमारा विकास होगा, हमारी समझ बढ़ेगी, तो हम एक दूसरे से झगड़ा नहीं करेंगे, भ्रष्टाचार ऑटोमेटिक ख़त्म हो जाएगा, मारामारी ऑटोमेटिक ख़त्म हो जाएगा। तो इन्होंने शिक्षा को आगे बढ़ाने के क्रम में भी कुछ बात बोला। Doctor Zakir Husain promised, doctor Zakir Husain ने ये वादा किया to serve the country with fully strength, यानी देश की सेवा करने के लिए, यानी फुल्ली स्ट्रेंथ के साथ, यानी पूरी ताकत से देश की सेवा करने का उन्होंने वादा भी किया। एंड और devotion, devotion without any casteism, यानी कि अंधभक्त होकर के देश का सेवा करने के लिए पूरी तरीके से इन्होंने वादा किया। डिवोशन मतलब होता है पूरी तरीके से अंधभक्ति में जा करके, मतलब जो कुछ भी हो हमारा देश ही सब कुछ है, हमारा देश ही हमारा घर है, ठीक है ना। इस तरीके से इन्होंने लोगों के बीच ये आश्वासन देते हुए कहा कि हम विदाउट एनी कास्टिज्म, यानी बिना किसी जातीयता का, बिना किसी भेदभाव का, क्योंकि इस देश में अलग-अलग संस्कृतियों के मेल से बने हुए हमारा देश धर्मनिरपेक्ष देश है, इसलिए हम जो है ना संविधान के रूल को पालन करते हुए और अलग अलग जाति के लोगों को ध्यान में रखते हुए बिना जातिवाद का हम निष्पक्ष भावना से, ठीक है ना, पूरी तरीके से लोगों को हम सेवा करेंगे। जहाँ जहाँ भ्रष्टाचारी उसको ख़त्म करेंगे, जहाँ जहाँ विकास की ज़रूरत है मैं उस विकास को पूरा करूँगा, ठीक है ना। ये इन्होंने आश्वासन देते हुए कहा, यानी उस उनके अंदर ये कास्टिज्म वाली बात नहीं है। इन्होंने कहा कि हम कास्टिज्म को ख़त्म करेंगे, जातिवाद को ख़त्म करेंगे और निष्पक्ष भावना से हम लोगों को सेवा करेंगे, ठीक है ना। यहाँ देखिए, ही सेज that, उन्होंने कहा Bharat is home to all of us, यानी उन्होंने कहा कि जो हमारा भारत है ना, भारत ये हमारा हम सभी का घर है, ये हम सभी का घर है। Bharat is home, Bharat घर है, टू ऑल ऑफ अस, हम सभी का, एंड और वी आर इट्स मेंबर, और हम सभी क्या हैं, इसके सदस्य हैं, ठीक है ना। Who are who are engaged in making our lives beautiful, जो हम लोग क्या चीज़ अपने ज़िंदगी को, अपने जीवन को सुंदर बनाने में लगे हुए हैं, पीसफुल शांति बनाने में लगे हुए हैं, एंड और प्रोस्पीरस, और पूरी तरीके से हम लोग सम, समृद्ध बनाने में लगे हैं। यानी हमारा ये जो भारत है ना, ये हमारा भारत एक घर है और हम सभी भारत के नागरिक इसके सदस्य हैं, इस परिवार के सदस्य हैं। तो समझिए तो हम लोग इस देश को क्या कर रहे हैं, कहीं ना कहीं से हम लोग किस चीज़ में इंगेज हैं, अपने आप को सुंदर, बेहतरीन, संस्कारी, ठीक है ना, पूरी तरीके से प्रभावशाली और पूरी तरीके से अपने आप को समृद्ध बनाने में लगे हुए हैं। हेंस इस प्रकार we all citizens of India should forward our hand, इस तरीके से इन्होंने कहा कि इस प्रकार we all citizen of India should forward our hands, इसलिए हम सभी भारतीयों को अपने हाथ को आगे बढ़ाना चाहिए टू कोऑपरेट वन अनदर, हम माने एक दूसरे की सहयोग करने के लिए, ठीक है। अब आइए Dr Zakir Husain, सुनिएगा, जाकिर दो बार लिखा गया। Doctor Zakir Husain has two main aspect, इनकी दो मुख्य अवधारणाएं थी, यानी इनके पास दो प्लस पॉइंट था। First is work for one self, यानी स्वयं के लिए काम करना, and second is social work, और समाज के लिए काम करना। अल्टीमेटली अंत में Dr Zakir Husain says that, अंत में Dr Zakir Husain कहते हैं कि आई हैव फुल फेथ, हमको पूरा का पूरा विश्वास है, एंड होप, और मैंने आशा करता है, इन आवर कंट्री में, अपने देशवासियों से, डैट कि एवरी वन विल सपोर्ट, सब कोई हमको सपोर्ट करेगा, मी माने मेरे को सब कोई सपोर्ट करेगा, to make our country great, देश को महान बनाने में, एंड स्ट्रांग, और पूरी तरीके से मजबूत बनाने में। तो देखा ना, जब Dr Zakir Husain, मतलब Dr Zakir Husain सर्वपल्ली राधाकृष्णन के बाद जब Dr Zakir Husain भारत के तीसरे राष्ट्रपति अर्थात पहले मुस्लिम राष्ट्रपति बने तो इन्होंने देश की सेवा में न जाने कितने भाषण में बात कही, शिक्षा से लेकर के संस्कार तक और अलग-अलग संस्कृतियों के मेल से बने प्रत्येक व्यक्तियों और अपना देश न धर्मनिरपेक्ष है, अलग-अलग प्रांत के लोग रहते हैं, अलग-अलग जाति के लोग रहते हैं, सभी को एक साथ एक जमात में देखकर एक ही दृष्टि से हर किसी को एक बराबर नज़र से देखते हुए सभी को निष्पक्ष भावना से सेवा करने का इन्होंने वचन लिया और पूरी तरीक़ा से देश के लिए अपना आप को पूरा समर्पित किए और पूरी तरीके से अपना जो है ना जब तक ज़िंदगी रही, मतलब यूँ समझ लीजिए, हालांकि पाँच साल के लिए कोई कुछ भी बनता है, मतलब मान के चलिए भारत के राष्ट्रपति हो प्रधानमंत्री पाँच साल के लिए होता है, लेकिन इनका ड्यूरेशन पाँच साल भी पूरा नहीं हुआ। मतलब ये जब बने थे तो उसके बाद से जब इनकी मृत्यु हो गई, ये मतलब राष्ट्रपति पद से आ, मतलब जो है ना खुद ही मतलब आ, क्या हो गया ना, मतलब वहाँ से डिस्क्वालीफाई हो गया। मतलब बोले तो जब आदमी नहीं रहेगा तो भारत के राष्ट्रपति फिर उनके जगह पर रहेगा कौन, अब दूसरा कोई आएगा। तो फिलहाल जब तक इन्होंने अपना जीवन जिया, भारत के राष्ट्रपति के पद पर जिया और भारत के राष्ट्रपति होने के नाते देश का अच्छा तरीके से इन्होंने सेवा और विकास किया। तो ये रहा आपके पूरा Bharat is my home chapter का समरी, जो कि 100 से 120 वर्ड में लिखना था, लेकिन हमने डेढ़ सौ वर्ड, डेढ़ सौ दो सौ के आसपास में वर्ड से पूरे समरी को संक्षेपण करके मैंने लिखने की कोशिश किया और आपको समझाने की कोशिश किया। मुझे आशा है कि ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट और पावरफुल लगा होगा। तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, अपना प्यारा प्यारा कमेंट दे करके हमें मोटिवेट करने की कोशिश कीजिएगा कि मैं तीसरा भी चैप्टर लेकर के आऊँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, नहीं नेक्स्ट टॉपिक नहीं, नेक्स्ट चैप्टर के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।